हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel current affairs by Ravi पर। आज मैं आपके लिए 7 April 2021 के corent Affairs के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस इस वीडियो में लेकर आई हूँ। और अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है। फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको 10 क्वेश्चन डिटेल में करवाऊंगी और उसके बाद सभी क्वेश्चंस का रिवीजन भी करवाऊंगी और लास्ट में मैं आपसे कल वाले क्वेश्चंस का टेस्ट लूँगी और टेस्ट वाले क्वेश्चंस के जो आंसर हैं वो आपको रिवाइज भी करवाऊंगी। और फ्रेंड्स, आपकी डिमांड थी कि मैं आपको डार्क मोड पे पढ़ाऊं, तो आज की जो वीडियो है ये मैं आपके लिए डार्क मोड पे लेके आई हूँ। और फ्रेंड्स, डार्क मोड से आईज पे कोई भी साइड इफेक्ट नहीं पड़ता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, वजोसा ओस्मानी सादरियू किस देश की नई राष्ट्रपति बनी है? सही आंसर है ऑप्शन डी, कोसोवो देश की। फ्रेंड्स, आपको याद रखना है कि कोसोवो देश की नई राष्ट्रपति बनी है जिनका नाम है वजोसो ओस्मानी सादरियू। फ्रेंड्स, यहाँ पे बात है कोसोवो देश की। अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाता है कि कोसोवो किस महाद्वीप में स्थित है, आंसर है यूरोप महाद्वीप में। कोसोवो की राजधानी क्या है? आंसर है परिस्टिना। कोसोवो की करेंसी क्या है? आंसर है यूरो। कोसोवो के प्रधानमंत्री का क्या नाम है? आंसर है अल्बिन कुर्ती, जो हाल ही में बने थे। और कोसोवो देश की नई राष्ट्रपति बनी है जिनका नाम है वजोसा ओस्मानी सादरियू। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके एग्जाम के लिए। फ्रेंड्स, अब मैं आपको टॉप फाइव देशों के राष्ट्रपति रिवाइज करवा देती हूँ। डोमिनिकन रिपब्लिक के राष्ट्रपति का क्या नाम है? आंसर है लुइस अबिंडर। तंजानिया के राष्ट्रपति का क्या नाम है? आंसर है सामिया सुलहू हसन। गुयाना के राष्ट्रपति का क्या नाम है? आंसर है मोहम्मद इरफान अली। ताइवान के राष्ट्रपति का क्या नाम है? आंसर है साई इंग वेन. और फ्रांस के राष्ट्रपति का क्या नाम है? इमैनुअल मैक्रॉन। अगला क्वेश्चन करते हैं। कोरोना वायरस के कारण 2021 में होने वाले टोक्यो ओलंपिक से बाहर होने वाला पहला देश कौन सा बना है? सही आंसर है ऑप्शन बी, उत्तर कोरिया देश। तो फ्रेंड्स, कोरोना वायरस के कारण 2021 में होने वाले टोक्यो ओलंपिक से बाहर होने वाला जो पहला देश है ये उत्तर कोरिया देश है। और फ्रेंड्स, मैं आपको ये भी बता देती हूँ कि जो टोक्यो ओलंपिक है, इस ओलंपिक का आयोजन जापान के टोक्यो में होगा। फ्रेंड्स, आपको ये भी पता होना चाहिए कि पूरे विश्व में ओलंपिक के खेल को कौन रेगुलेट करता है। तो मैं आपको बता देती हूँ कि पूरे विश्व में जितने भी ओलंपिक के खेल होते हैं उन्हें आईओसी रेगुलेट करता है। अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए कि आईओसी की फुल फॉर्म क्या है, तो आंसर है इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी, और जिसे हिंदी में अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति कहते हैं। आईओसी की स्थापना कब हुई थी? आंसर है 23 जून 1894 को।
आईओसी का मुख्यालय कहाँ स्थित है? आंसर है लुसैने, जो कि स्विट्जरलैंड देश में है। और फ्रेंड्स, अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए कि इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के वर्तमान में अध्यक्ष का क्या नाम है, तो आपका आंसर होगा थॉमस बाच। फ्रेंड्स, यहाँ पे बात उत्तर कोरिया देश की भी हुई है, तो आइए उत्तर कोरिया देश के बारे में जान लेते हैं। अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए कि उत्तर कोरिया किस महाद्वीप में स्थित है, आंसर है एशिया महाद्वीप में। उत्तर कोरिया की राजधानी क्या है? आंसर है प्योंगयांग। उत्तर कोरिया की करेंसी क्या है? आंसर है उत्तर कोरियाई वॉन। उत्तर कोरिया के राष्ट्रपति का क्या नाम है? आंसर है किम जोंग उन। और फ्रेंड, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि कौन सी रेखा उत्तर कोरिया और दक्षिण कोरिया को दो भागों में बांटती है? तो आंसर है अठतीसवीं समानांतर रेखा। और फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है। फ्रेंड्स, मैं आपको जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स बता रही हूँ, आप इनको नोट कर लीजिए। अगला क्वेश्चन है, विश्व का सबसे बड़ा स्टेडियम रुनगराडो फर्स्ट मई स्टेडियम किस देश में स्थित है? आंसर है उत्तर कोरिया में। और फ्रेंड्स, आज की वीडियो का जो हमारे लाइक का टारगेट है वो है दस हज़ार लाइक का। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है, मेरी मेहनत पसंद आ रही है, तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और मेरे इस टारगेट को अचीव करने में मुझे सपोर्ट करें। अगला क्वेश्चन करते हैं, शंघाई रैंकिंग 2020 के अनुसार भारत में सर्वश्रेष्ठ उच्च शिक्षा संस्थानों में पहले स्थान पर कौन है? सही आंसर है ऑप्शन बी आईआईएससी बेंगलुरु। तो शंघाई रैंकिंग 2020 के अनुसार भारत में सर्वश्रेष्ठ उच्च शिक्षा संस्थानों में जो आईआईएससी बेंगलुरु है, यह टॉप पर रहा है। फ्रेंड्स, मैं आपको बता देती हूँ कि हाल ही में शंघाई रैंकिंग 2020 को जारी किया गया है और आपको ये भी पता होना चाहिए कि इस रैंकिंग को academic ranking of world university भी कहते हैं। और भारतीय विज्ञान संस्थान यानी कि आईआईएससी बेंगलुरु ने भारत में सर्वश्रेष्ठ उच्च शिक्षा संस्थानों में यानी कि हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूट में पहला स्थान हासिल किया है। और फ्रेंड्स, आपको ये भी बता देती हूँ कि जो कलकत्ता विश्वविद्यालय है वो इस रैंकिंग में देश का बेस्ट विश्वविद्यालय रहा है। फ्रेंड्स, ये तो बात हुई भारत की रैंकिंग की कि शंघाई रैंकिंग 2020 में जो भारत की रैंकिंग है उसमें आईआईएससी बेंगलुरु जो है ये टॉप पे रहा है और विश्वविद्यालयों में जो कलकत्ता विश्वविद्यालय है वो इस रैंकिंग में टॉप पे रहा है। फ्रेंड्स, अब मैं आपको शंघाई रैंकिंग 2020 में दुनिया की बेस्ट यूनिवर्सिटीज़ बता देती हूँ। तो फर्स्ट नंबर पर हार्वर्ड यूनिवर्सिटी है जो कि अमेरिका देश की है, सेकंड पर स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी है जो कि अमेरिका की है और थर्ड पर कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी है जो कि इंग्लैंड देश की है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके एग्जाम के लिए। अगला क्वेश्चन है, किस देश ने दुनिया का सबसे बड़ा रेडियो टेलीस्कोप स्काई आई और फास्ट को दुनिया के लिए खोल दिया है? सही आंसर है ऑप्शन डी, चीन देश ने। तो फ्रेंड, चीन देश ने दुनिया का सबसे बड़ा रेडियो टेलीस्कोप, जिसे कि फ्रेंड स्काई आई के नाम से भी जाना जाता है, और फास्ट को दुनिया के लिए खोल दिया है।
तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको फास्ट की फुल फॉर्म बता देती हूँ। तो फास्ट की फुल फॉर्म है 500 metre aperture spherical radio telescope और इस टेलीस्कोप का जो नाम है वो तियानान है और जिसका चीनी भाषा में अर्थ है स्वर्ग की आँख। फ्रेंड्स, अब मैं आपको ये भी बता देती हूँ कि विश्व की सबसे बड़ी दूरबीन यानी कि फास्ट जो है, ये औपचारिक रूप से विश्व के लिए खुल गई है और इस दूरबीन के खुलने से ये स्पष्ट है कि जो चीन है, ये अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान जगत के साथ सहयोग को मजबूत करना चाहता है। फ्रेंड्स, आपको ये भी पता होना चाहिए कि चीन के पास फास्ट का स्वतंत्र बौद्धिक संपदा अधिकार है। फ्रेंड्स, अब ये भी जान लेते हैं कि इस टेलीस्कोप का प्रयोग कहाँ-कहाँ किया जाएगा। तो इस रेडियो टेलीस्कोप का प्रयोग एलियन लाइफ को खोजने के साथ ही telescope pulsar, black hole, gas cloud और गैलेक्सी जैसे दूसरे कॉस्मोलॉजिकल आयामों को स्टडी करेगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे बात है चीन देश की। अगर आपसे पूछा जाए कि चीन किस महाद्वीप में स्थित है, आंसर है एशिया महाद्वीप में। चीन की राजधानी का क्या नाम है? आंसर है बीजिंग। चीन की करेंसी क्या है? आंसर है रेनमिनबी। चीन के राष्ट्रपति का क्या नाम है? आंसर है शी जिनपिंग। फ्रेंड्स, ये भी क्वेश्चन आप नोट कर लीजिए, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाता है कि चीन और भारत के बीच इंटरनेशनल बॉर्डर लाइन का क्या नाम है, आपका आंसर होगा मैकमोहन रेखा। और फ्रेंड्स, आपको ये भी पता होना चाहिए कि चीन की सबसे लंबी नदी कौन सी है, तो आंसर है यांगत्से नदी और इसकी लंबाई कितनी है? तिरसठ सौ किलोमीटर। और फ्रेंड्स, आपको ये भी बता देती हूँ कि यह नदी जो है ये एशिया की सबसे लंबी नदी है। कागजी मुद्रा जारी करने वाला विश्व का पहला देश कौन सा है? आंसर है चीन देश। किस देश की सीमा सबसे ज़्यादा देशों के साथ लगती है? आंसर है चीन देश की। और फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है। और फ्रेंड्स, मुझे आपको बताते हुए खुशी हो रही है कि सभी एग्जाम में जो 90% क्वेश्चन है वो हमारी वीडियो से आते हैं। और फ्रेंड्स, ये अपने आप में एक रिकॉर्ड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय अंतरात्मा दिवस कब मनाया गया है? सही आंसर है ऑप्शन ए 5 अप्रैल को। तो अंतर्राष्ट्रीय अंतरात्मा दिवस यानी कि इंटरनेशनल डे ऑफ कॉन्शियस 5 अप्रैल को मनाया गया है। तो आइए इस दिवस को मनाने का उद्देश्य जान लेते हैं। तो यह दिवस लोगों को मौखिक, शारीरिक, यौन और मानसिक रूप से दूसरों को नुकसान पहुंचाने से रोकने में विवेक के महत्व और भूमिका को उजागर करने के लिए मनाया जाता है। और अंतर्राष्ट्रीय अंतरात्मा दिवस इस बात को उजागर करने के लिए मनाया जाता है कि सभी का स्वाभिमान है और सभी को शांति और सुरक्षा के साथ जीने का अधिकार है। और सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट इस क्वेश्चन का कि अंतर्राष्ट्रीय अंतरात्मा दिवस 2021 की थीम है प्रेम और विवेक के साथ शांति की संस्कृति को बढ़ावा देना। और इंग्लिश में थीम है promoting a culture of peace with love and conscience.
इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके एग्जाम के लिए। फ्रेंड्स, अब मैं आपको मार्च महीने के top five important days revise करवा देती हूँ। अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए कि अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस कब मनाया जाता है, आपका आंसर होगा 21 मार्च को। विश्व मौसम विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? आंसर है 23 मार्च को। विश्व क्षय रोग दिवस कब मनाया जाता है? आंसर है 24 मार्च को। अर्थ आवर डे 2021 कब मनाया गया है? आंसर है 27 मार्च को। विश्व रंगमंच दिवस कब मनाया गया है? आंसर है 27 मार्च को। फ्रेंड्स, इस वीडियो का डिटेल वाला पीडीएफ आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन या हमारे Telegram channel Ravi study I Q G K से डाउनलोड कर सकते हो, जो कि बिल्कुल फ्री दी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, किस राज्य की सरकार ने कोरोना टीकाकरण कराने वालों को प्रोत्साहित करने के उद्देश्य से अनूठी उपहार योजना को शुरू किया है? सही आंसर है ऑप्शन ए, उत्तर प्रदेश राज्य की सरकार ने। तो हाल ही में उत्तर प्रदेश राज्य की सरकार ने कोरोना टीकाकरण कराने वालों को प्रोत्साहित करने के उद्देश्य से अनूठी उपहार योजना को शुरू किया है। फ्रेंड्स, आइए इस योजना का मुख्य उद्देश्य जान लेते हैं। तो कोरोना टीकाकरण कराने वालों को प्रोत्साहित करने के उद्देश्य से योगी सरकार ने विश्व स्वास्थ्य दिवस के अवसर पर अनूठी योजना का संचालन करने जा रही है। और फ्रेंड्स, इस योजना के तहत क्या होगा कि प्रदेश के तीन वर्गों में विभाजित सर्वाधिक टीका कराने वाले जिलों को लॉटरी सिस्टम के जरिए उपहार दिए जाएंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पे बात है उत्तर प्रदेश राज्य की। उत्तर प्रदेश की राजधानी का क्या नाम है? आंसर है लखनऊ। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है? आंसर है योगी आदित्यनाथ। उत्तर प्रदेश के गवर्नर का क्या नाम है? आंसर है आनंदीबेन पटेल। उत्तर प्रदेश के मुख्य न्यायाधीश का क्या नाम है? आंसर है गोविंद माथुर। फ्रेंड्स, अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए कि उत्तर प्रदेश का राजकीय पशु कौन सा है, आपका आंसर होगा बारहसिंगा। राजकीय पक्षी कौन सा है? आंसर है सारस। राजकीय फूल कौन सा है? आंसर है पलाश। और राजकीय वृक्ष कौन सा है? आंसर है अशोक। उत्तर प्रदेश की लोकसभा सीट कितनी है? आंसर है 80। राज्यसभा सीट कितनी है? आंसर है 31। और विधानसभा सीट कितनी है? 404। फ्रेंड्स, अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए कि उत्तर प्रदेश के कितने पड़ोसी देश हैं, तो आपका आंसर होगा एक, और वो कौन सा है? नेपाल। उत्तर प्रदेश की सीमा कितने राज्यों से लगती है? आंसर है 8 राज्यों से। और ये 8 राज्य कौन-कौन से हैं वो भी जान लेते हैं। एक है उत्तराखंड, दूसरा हिमाचल प्रदेश, तीसरा हरियाणा, चौथा राजस्थान, पांचवा मध्य प्रदेश, छठा छत्तीसगढ़, सातवां झारखंड और आठवां बिहार। और दिल्ली को अगर मिला दे तो उत्तर प्रदेश के 9 पड़ोसी राज्य होते हैं। लेकिन फ्रेंड्स, अभी दिल्ली को पूर्ण राज्य का दर्जा प्राप्त नहीं हुआ है। फ्रेंड्स, अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए कि उत्तर प्रदेश के प्रमुख लोक नृत्य कौन-कौन से हैं, आपका आंसर होगा कर्मा, शैला, ठडिया, घर करही, चौलर, लठमार दीवारी, घोड़ा, कार्तिक, धुरिया, राई, पाई डंडा, दीप, ख्याल, मयूर, झूला, चरकुला, जोगिनी और छपेली। उत्तर प्रदेश के हवाई अड्डे कौन-कौन से हैं? आंसर है चौधरी चरण सिंह हवाई अड्डा जो कि लखनऊ में है, लाल बहादुर शास्त्री हवाई अड्डा, जो कि वाराणसी में है, और नोएडा अंतर्राष्ट्रीय ग्रीनफील्ड हवाई अड्डा, जो कि जेवर में है। उत्तर प्रदेश के प्रमुख मंदिर कौन कौन से हैं? आंसर है काशी विश्वनाथ मंदिर, जो कि वाराणसी में है, प्रेम मंदिर, जो कि वृंदावन में है, और राम मंदिर, जो कि अयोध्या में है। फ्रेंड्स, हमारे क्वेश्चन में बात हुई थी कि उत्तर प्रदेश राज्य की सरकार ने अनूठी उपहार योजना को शुरू किया है। अब मैं आपको टॉप फाइव योजना करंट अफेयर्स रिवाइज करवा देती हूँ। अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए कि घाट पेयजल योजना को किसने शुरू किया है, आंसर है उत्तराखंड ने। मुख्यमंत्री माटी कला रोजगार योजना को किसने शुरू किया है? आंसर है उत्तर प्रदेश। किसान फसल राहत योजना को किसने शुरू किया है? आंसर है झारखंड। एक जिला एक शिल्प अभियान को किसने शुरू किया है? आंसर है मध्य प्रदेश। और विश्वकर्मा श्रम सम्मान योजना को किसने शुरू किया है? आंसर है उत्तर प्रदेश राज्य की सरकार ने। फ्रेंड्स, मैं आपको छोटी सी इन्फॉर्मेशन दे देती हूँ कि फ्रेंड्स, हमारी जैन, फेब और मार्च की करंट अफेयर्स की ई बुक लॉन्च हो गई है। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, यह ई बुक आपके लिए काफ़ी यूजफुल रहेगी और जो लिंक है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप वहाँ से खरीद सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नौसैनिक जहाज़ों को मिसाइल हमलों से बचाने के लिए उन्नत चाफ टेक्नोलॉजी को किसने विकसित किया है? सही आंसर है ऑप्शन सी, डीआरडीओ ने। तो नौसैनिक जहाज़ों को मिसाइल हमलों से बचाने के लिए उन्नत चाफ टेक्नोलॉजी को डीआरडीओ ने विकसित किया है। फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको चाफ के बारे में बता देती हूँ कि चाफ टेक्नोलॉजी क्या है। तो चाफ को मूल रूप से विंडो कहा जाता है और चाफ तकनीक का प्रयोग जो है ये दुनिया भर में नौसेना के जहाज़ों में दुश्मन के रडार और रेडियो फ्रिक्वेंसी मिसाइल सीकर के खिलाफ आत्मरक्षा के लिए किया जाता है। और फ्रेंड्स, डीआरडीओ द्वारा विकसित एडवांस चाफ टेक्नोलॉजी का सबसे बड़ी एडवांटेज ये है कि यह दुश्मन की मिसाइलों को डिफ्लेक्ट करने के लिए बहुत कम चाफ मटेरियल का प्रयोग करती है। और जोधपुर में स्थित डीआरडीओ प्रयोगशालाओं में उन्नत चाफ प्रौद्योगिकी के तीन प्रकार विकसित किए गए हैं, जिनमें से फर्स्ट टाइप है short range chaff rocket, second है लॉन्ग रेंज चाफ रॉकेट और थर्ड है medium range chaff rocket. Friends, यहाँ पे बात है डीआरडीओ की। अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाता है कि डीआरडीओ की फुल फॉर्म क्या है, आपका आंसर होगा defence research and development organisation और हिंदी में फुल फॉर्म होती है रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन। डीआरडीओ की स्थापना कब हुई थी? आंसर है 1958 में। डीआरडीओ का मुख्यालय कहाँ स्थित है? आंसर है नई दिल्ली में। डीआरडीओ के वर्तमान में अध्यक्ष का क्या नाम है? आंसर है जी सतीश रेड्डी। और फ्रेंड्स, अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए कि सिंधु नेत्र उपग्रहों को किसने विकसित किया है, तो आपका आंसर होगा डीआरडीओ ने। देश की पहली स्वदेशी मशीन पिस्तौल एएसएमआई को किसने विकसित किया है? आंसर है डीआरडीओ ने। और फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन आपसे एग्जाम में ऐसे भी पूछा जा सकता है कि बताइए कि एएसएमआई क्या है, तो आपका आंसर होगा मशीन पिस्तौल। आकाश एनजी मिसाइल का सफल परीक्षण किसने किया है? आंसर है डीआरडीओ ने। और फ्रेंड्स, ये भी क्वेश्चन आपसे एग्जाम में ऐसे पूछा जा सकता है कि आकाश एनजी क्या है, तो आपका आंसर होगा मिसाइल।
अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए कि रुद्रम का सफल परीक्षण किसने किया है, आपका आंसर होगा डीआरडीओ ने। और रुद्रम क्या है तो आपका आंसर होगा एंटी रेडिएशन मिसाइल। देश के पहले एयरड्रॉप कंटेनर यानी कि सहायक एनजी का सफल परीक्षण किसने किया है? आंसर है डीआरडीओ ने। सीआरपीएफ के लिए रक्षिता बाइक एंबुलेंस किसने विकसित की है? आंसर है डीआरडीओ ने। और फ्रेंड्स, अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाता है कि रक्षिता क्या है तो आपका आंसर होगा बाइक एंबुलेंस। और अगर आपसे पूछा जाता है कि सहायक एनजी क्या है तो आपका आंसर होगा एयर ड्रॉप कंटेनर। संत मिसाइल का सफल परीक्षण किसने किया है? आंसर है डीआरडीओ ने। फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है। स्वदेशी हाई स्पीड ड्रोन यानी कि अभ्यास का सफल परीक्षण किसने किया है? आंसर है डीआरडीओ ने। और फ्रेंड्स, जो आज की वीडियो है ये मैं आपके लिए डार्क मोड पे लेके आई हूँ, तो आपको वीडियो कैसी लग रही है या आपने कमेंट करके ज़रूर बताना है। और फ्रेंड्स, डार्क मोड की ये स्पेशलिटी है कि इससे आइज़ पे कोई भी साइड इफेक्ट नहीं पड़ता है। तो फ्रेंड्स, कमेंट करके अपनी फीडबैक ज़रूर दीजिए कि आपको वीडियो डार्क मोड में कैसी लग रही है। अगला क्वेश्चन करते हैं, संकल्प से सिद्धि पहल को किसने लॉन्च किया है? सही आंसर है ऑप्शन डी ट्राईफेड ने। तो फ्रेंड्स, संकल्प से सिद्धि पहल को ट्राईफेड ने लॉन्च किया है। तो आइए इस पहल के बारे में जान लेते हैं। तो जनजातीय मामलों के मंत्रालय के तहत संचालित tribal cooperative marketing development federation of India यानी कि ट्राईफेड ने हाल ही में संकल्प से सिद्धि पहल को लॉन्च किया है। और संकल्प से सिद्धि पहल का जो मुख्य उद्देश्य है वो है कि यह 100 दिन का अभियान है और इस अभियान का मुख्य उद्देश्य आदिवासी गांव में स्थित वन धन विकास केंद्रों को सक्रिय करना है। फ्रेंड्स, मैं आपको ये भी बता देती हूँ कि जो वन धन विकास केंद्र हैं, इन केंद्रों में जनजातीय आबादी के लिए क्षमता निर्माण प्रशिक्षण और कौशल उन्नयन सुविधाएं प्रदान की जाती हैं। और संकल्प से सिद्धि पहल का जो मुख्य लक्ष्य रखा गया है वो है कि 100 दिनों में भारत के 1500 गांवों को कवर करना है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे बात है ट्राईफेड की। अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए कि ट्राईफेड की फुल फॉर्म क्या है, आंसर है tribal cooperative marketing federation of India. और हिंदी में फुल फॉर्म क्या है तो आंसर है भारतीय जनजाति सहकारी विपणन विकास परिसंघ। ट्राईफेड की स्थापना कब हुई थी? आंसर है 1987 में। ट्राईफेड का मुख्यालय कहाँ स्थित है? आंसर है नई दिल्ली में। ट्राईफेड के वर्तमान में अध्यक्ष का क्या नाम है? आंसर है रमेश चंद मीना। अगला क्वेश्चन करते हैं, वैज्ञानिक अनुसंधान के लिए तीसवें जीडी बिरला पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? सही आंसर है ऑप्शन ए सुमन चक्रवर्ती को। तो वैज्ञानिक अनुसंधान के लिए तीसवें जीडी बिरला पुरस्कार से सुमन चक्रवर्ती को सम्मानित किया गया है। फ्रेंड्स, अब मैं आपको जीडी बिरला पुरस्कार के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बता देती हूँ। तो 1991 में स्थापित यह पुरस्कार जो है ये विज्ञान या प्रौद्योगिकी की किसी भी शाखा में उनके मूल और उत्कृष्ट योगदान के लिए 50 वर्ष कम आयु के प्रख्यात भारतीय वैज्ञानिकों को दिया जाता है। और प्रोफेसर सुमन चक्रवर्ती को इंजीनियरिंग विज्ञान में उनके उत्कृष्ट योगदान के लिए वैज्ञानिक अनुसंधान के लिए तीसवें जीडी बिरला पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके एग्जाम के लिए।
फ्रेंड्स, अब मैं आपको टॉप फाइव पुरस्कार करंट अफेयर्स रिवाइज करवा देती हूँ। छियासठवें फिल्म फेयर अवार्ड 2021 में सर्वश्रेष्ठ फ़िल्म किस फ़िल्म को चुना गया है? आंसर है थप्पड़ फ़िल्म को। किस बैंक को Asia Money best bank awards 2021 में India's best bank for SME चुना गया है? आंसर है एचडीएफसी बैंक को। फ्रेंड्स, अगर आपसे एग्ज़ाम में पूछा जाए कि एचडीएफसी की फुल फॉर्म क्या है तो आपका आंसर होगा हाउसिंग डेवलपमेंट फाइनेंस कॉरपोरेशन। और अगर आपसे एग्ज़ाम में पूछा जाए कि वर्ष 2020 का तीसवां सरस्वती सम्मान किसे दिया गया है, आंसर है डॉक्टर शरण कुमार लिम्बाले को। इक्यावनवें दादा साहेब फाल्के पुरस्कार से किस अभिनेता को सम्मानित किया गया है? आंसर है रजनीकांत को। इंडियन अचीवर अवार्ड 2021 से किसे सम्मानित किया गया है? आंसर है जसपाल सिंह को। लास्ट क्वेश्चन करें हैं इस वीडियो का। The mystery behind Google Maps ranking, how to rank your business higher पुस्तक लॉन्च हुई है, यह पुस्तक किसने लिखी है? सही आंसर है ऑप्शन बी कमर जमान ने। तो आपको याद रखना है कि कमर जमान ने the mystery behind Google Maps ranking, how to rank your business higher पुस्तक को लिखा है। फ्रेंड्स, अब मैं आपको top five books and authors current affairs revise करवा देती हूँ। अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए कि जंगल नामा बुक को किसने लिखा है, आंसर है Amitav Ghosh. My life my mission पुस्तक को किसने लिखा है? आंसर है बाबा रामदेव ने। माई एनकाउंटर्स इन पार्लियामेंट पुस्तक को किसने लिखा है? आंसर है भालचंद्र मंगेकर ने। The Commonwealth of cricket पुस्तक को किसने लिखा है? आंसर है रामचंद्र गुहा ने। आप प्रॉमिस्ड लैंड पुस्तक को किसने लिखा है? आंसर है बराक ओबामा ने। और फ्रेंड्स, अगर आपको ये सभी क्वेश्चन बाद में पढ़ने हैं तो आप हमारी वेबसाइट से भी पढ़ सकते हो। हमारी वेबसाइट है W W dot Ravi study I Q G K dot com. और वीडियो आपको कैसी लग रही है या आपने कमेंट करके अपनी फीडबैक ज़रूर बतानी है। फ्रेंड्स, मैंने आपको टेन क्वेश्चन डिटेल में करवाए। अब मैं आपको जल्दी से इन सभी क्वेश्चंस का रिवीजन करवाने वाली हूँ ताकि आपको ये सभी क्वेश्चन इस वीडियो में अच्छे से याद हो जाएं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है रिवीजन का, वजोसा ओस्मानी साद्रियू किस देश की नई राष्ट्रपति बनी है? आंसर है कोसोवो देश की। कोरोना वायरस के कारण 2021 में होने वाले टोक्यो ओलंपिक से बाहर होने वाला पहला देश कौन सा बना है? आंसर है उत्तर कोरिया। शंघाई रैंकिंग 2020 के अनुसार भारत में सर्वश्रेष्ठ उच्च शिक्षा संस्थानों में पहले स्थान पर कौन है? आंसर है आईआईएससी बेंगलुरु। किस देश ने दुनिया का सबसे बड़ा radio telescope sky eye fast को दुनिया के लिए खोल दिया है? आंसर है चीन देश ने। अंतर्राष्ट्रीय अंतरात्मा दिवस कब मनाया गया है? आंसर है 5 अप्रैल को। किस राज्य की सरकार ने कोरोना टीकाकरण कराने वालों को प्रोत्साहित करने के उद्देश्य से अनूठी उपहार योजना को शुरू किया है? आंसर है उत्तर प्रदेश राज्य की सरकार ने। नौसैनिक जहाजों को मिसाइल हमलों से बचाने के लिए उन्नत चाफ टेक्नोलॉजी को किसने विकसित किया है? आंसर है डीआरडीओ ने। संकल्प से सिद्धि पहल को किसने लॉन्च किया है? आंसर है ट्राइफेड ने।
वैज्ञानिक अनुसंधान के लिए तीसवें जीडी बिरला पुरस्कार से किससे सम्मानित किया गया है? आंसर है सुमन चक्रवर्ती को। लास्ट क्वेश्चन करें रिवीजन का। The mystery behind Google Maps ranking, how to rank your business higher पुस्तक लॉन्च हुई है। यह पुस्तक किसने लिखी है? आंसर है कमर जमान ने। फ्रेंड्स, मैंने आपको टेन क्वेश्चन डिटेल में करवाए, उसके बाद सभी क्वेश्चंस का रिवीजन भी करवा दिया। मैंने आपको जो कल क्वेश्चंस करवाए थे, आज उसका ऑनलाइन टेस्ट रखा है, जिसका आंसर आपने कमेंट करके देना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं टेस्ट, और टेस्ट के लिए आपको all the best. First question है टेस्ट का, किस राज्य के हापुस आम को जीआई टैग प्रदान किया गया है? चार ऑप्शन आपके पास, आंसर आपने कमेंट करके बताना है। सही आंसर है ऑप्शन डी, महाराष्ट्र राज्य के हापुस आम को। कर्नाटक लोक सेवा आयोग के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर है option A Shivshankarappa S Sahukar. NASA की चंद्रा वेधशाला ने किस ग्रह पर एक्सरे किरणों के उत्सर्जन का पता लगाया है? सही आंसर है ऑप्शन सी, अरुण ग्रह पर। सत्रहवीं बिम्स्टेक मंत्री स्तरीय बैठक की अध्यक्षता कौन सा देश करेगा? सही आंसर है ऑप्शन ए, श्रीलंका देश। 5 अप्रैल 2021 को राष्ट्रीय समुद्री दिवस का कौन सा संस्करण मनाया गया है? सही आंसर है ऑप्शन बी, अठावनवां। ऑटोमोटिव टायर मैन्युफैक्चरर्स एसोसिएशन के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? सही आंसर है option D, Anshuman Singhania. UPI पर एक बिलियन ट्रांजैक्शन पार करने वाली पहली कंपनी कौन सी बन गई है? सही आंसर है ऑप्शन ए, फोनपे। भारत का पहला 14 लेन वाला एक्सप्रेसवे कौन सा बन गया है? सही आंसर है option A, Delhi Meerut expressway. Kalinga Ratna Samman 2021 से किसे सम्मानित किया गया है? सही आंसर है ऑप्शन ए, विश्वभूषण हरिचंदन को। लास्ट क्वेश्चन करें टेस्ट का, agriculture in India contemporary challenge in the context of doubling farmer income पुस्तक लॉन्च हुई है, यह पुस्तक किसने लिखी है? सही आंसर है ऑप्शन ए, मोहन कांडा ने। फ्रेंड्स, मैंने आपको most important ten current affairs के क्वेश्चन डिटेल में करवाए, उसके बाद सभी क्वेश्चंस का रिवीजन भी करवा दिया और कल वाले क्वेश्चंस का टेस्ट भी ले लिया। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके भी ज़रूर बताएं कि वीडियो आपको कैसी लगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and wish you all the best.